आप देख रहे हैं जो पशुशाला है, इसमें जो भी फर्श है या दीवार है, कहीं भी क्रैक या छिद्र नहीं होना चाहिए। इससे क्या होता है कि जो भी हमारे पशुशाला में जब हमारे पशुओं में जो मौसम में नमी और की अधिकता होती है और जब गर्मी का मौसम होता है तो पशुओं के शरीर पर चमोकन या किलनी या जू की अधिकता होती है, जिनका कि रिप्रोडक्टिव फ़ेज़ उसी क्रैक या छिद्र में पूरा होता है। तो अगर आप देख रहे हैं कि अगर पशुशाला में छिद्र या क्रैक्स नहीं है तो नियमित अंतराल पर आप अपने पशुओं के शरीर पर अगर एक्टोपैरासाइट से बचने के लिए जो हम लोग दवा का इस्तेमाल करते हैं, जैसे साइपरमेथ्रिन या एमिट्राज या साइपरमेथ्रिन एमिट्राज का कॉम्बिनेशन, इससे अगर अपने पशुओं का धुलाई करते हैं या आजकल जो मार्केट में उपलब्ध दवाएँ हैं जिसका कि इस्तेमाल करने से एंडो और एक्टो दोनों तरह के पैरासाइट से हम बच सकते हैं, आइवरमेक्टिन है, डॉर्मेक्टिन है या क्लोजेंटल, इन सब दवाओं का अगर हम प्रयोग करते हैं तो एक नियमित अंतराल तक पशुओं के शरीर पर किसी भी प्रकार का चमोकन या किलनी या जू नहीं होगा, जिससे कि आपके पशुओं में खास करके ब्लड पैरासाइट, ब्लड प्रोटोजोआ के द्वारा जो भयंकर बीमारियां होती हैं, जैसे ट्रिपेनोसोमा है, बवेसिएसिस है, थैलेरियोसिस है, और इनसे आपके पशुओं में बचाव होगा और ये आपके पशुओं के शरीर को तोड़ते हैं, ब्लड पैरासाइट के चलते उनका उत्पादकता कमती है और अगर इनसे आप बचे रहेंगे तो उत्पादकता बनी रहेगी और आपके पशुओं में स्वस्थ रहेंगे। दूसरी बात है कि आपको अपने पशुओं के खाने पीने में बरसात के मौसम में विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है। जो आप चारा का संग्रहण कर रहे हैं वो कमरा आपके पशुशाला में ऊंची जगह पर हो, जहां कि आप जो भी चारा आप भूसा खिलाते हैं या पुआल खिलाते हैं वो सूखा रहे। अगर वो भींगेगा, उसमें फफूंदी होगी तो आपके पशुओं में डायरिया होने की संभावना रहेगी या एफ्लाटॉक्सिकोसिस जो एफ्लाटॉक्सिन के चलते होने वाली समस्याएं हैं, और उससे आपके पशुओं में अगर डायरिया होगा और तो उत्पादकता घटेगी।